तो आज हम बनाने जा रहे हैं वेरी मसा वेरी डिलीशियस bhindi masala. तो यहाँ पे मैंने ली है भिंडी 250 ग्राम। तो इसी के साथ भिंडी की कटिंग कर ली है। तो यहाँ पे मैंने गैस पे चढ़ा दी है कढ़ाई, जिसमें कि ऐड करेंगे दो चमचा ऑयल। तो आज भिंडी बनाएँगे बहुत ही डिफरेंट स्टाइल से। तो भिंडी को यहाँ पर मैंने धो ली है, धोने के बाद उसको पोंछ कर ही यूज़ में ली है। आप जहाँ तक हो भिंडी को पोंछ कर ही यूज़ में ले। तो देखिए यहाँ पे ऑयल गर्म हो चुका है और इसी के साथ अब मैं सबसे पहले इसमें ऐड करूँगी भिंडी। भिंडी बनाएँगे बहुत ही डिफरेंट स्टाइल से। तो ऑयल गर्म हो चुका है, भिंडी को करेंगे हम फ्राई। तो भिंडी को फ्राई पहले सबसे पहले इसलिए किया जाता है क्योंकि जो भिंडी है वो हमेशा ग्रीन रहेगी। इस आइडिया को आप ज़रूर अपनाइए एक बार, क्योंकि अगर आप भिंडी को पहले प्रिपेयर नहीं करते हैं तो भिंडी लगती है बिल्कुल हलवा हो जाती है। तो जहाँ तक हो सके भिंडी को ऑयल में फ्राई कीजिए तो आपकी भिंडी बनेगी बिल्कुल ग्रीन और बहुत ही टेस्टी। तो देखिए यहाँ पे बिल्कुल इसको खुले में ही फ्राई करना है, ढक्कन नहीं लगाना है। और यहाँ पे देखिए भिंडी हल्के हल्के सी फ्राई भी हो चुकी है, थोड़ा सा कलर भी चेंज हुआ है इसका। तो हमें करीबन पाँच से दस मिनट तक इसको इसी तरह से फ्राई करना है बिल्कुल लो फ्लेम पे। तो एक बार मेरा मेरे इस आइडिया को ज़रूर यूज़ कीजिएगा आप, क्योंकि अधिकतर लोग इसी तरह से बनाते हैं मसाला डालकर। तो देखिए यहाँ पर भिंडी भी हल्के हल्की सी फ्राई हुई है, गलने लगी है। तो वो देखिए अब मैं करने जाऊंगी इसको खाली। तो मैं इसको दूसरे बर्तन में खाली कर दूंगी और अब हम बनाएंगे इसका मसाला। तो आज तो बनाने जा रहे हैं मसालेदार भिंडी। तो ऐसी भिंडी तो रोज़ रोज़ बनाई नहीं जाती। तो लग रही है ना भिंडी देखने में ही इतनी अच्छी, तो खाने में कितनी अच्छी लगेगी। तो भिंडी का लुक ही थोड़ा सा चेंज हुआ है और इस तरह से भिंडी बनाएंगे तो भिंडी के बीज भी बहुत कम निकलेंगे। तो देखिए हल्की सी गल भी गई है भिंडी यहाँ पे, देखिए ज़्यादा नहीं गलानी इसको। तो यहाँ पे जो तेल बचा था उसी में ही हम बनाएंगे भिंडी का मसाला, वो भी डिफरेंट स्टाइल में। तो यहाँ पे पहले सबसे पहले हम ऐड करेंगे एक चम्मच राई। मैं जीरा प्रेफर नहीं कर रही हूँ और राई को ही ऐड कर रही हूँ यहाँ पे। राई में अगर भिंडी बनाएंगे तो बहुत ही टेस्टी और बहुत ही डिलीशियस बनती है, एक बार ज़रूर ट्राई कीजिए। तो यहाँ पे जीरे राई को लगने लगने देंगे तड़का।
और राई तड़क चुकी है तो यहाँ पे सारे मसाले जो भी प्याज और ग्रीन चिली वगैरह वो सब ऐड करेंगे। तो यहाँ पे सबसे पहले मैं ऐड करने जा रही हूँ एक प्याज, जिसको मैंने बिल्कुल बारीक बारीक काट लिया है। तो इसको ज़्यादा ब्राउन फ्राई नहीं करना है, बिल्कुल ही एक से दो मिनट तक इसको फ्राई करना है ताकि इसका जो कच्चापन है वो दूर हो जाए, वाइट वाइट सी ना दिखे ये। और लगातार चलाते रहना है इसे। तो भिंडी तो बच्चों की, सभी बच्चों की फेवरेट होती है। कोई भी भिंडी के लिए तो मना, किसी भी तरह की भिंडी बनाए ज़रूर खाते हैं बच्चे। तो यहाँ पे मैं ऐड कर रही हूँ ग्रीन चिली, वो भी दो गोल गोल कटिंग करी हुई। तो बच्चों के लिए अगर आप बनाएं तो बिल्कुल ग्रीन चिली को अवॉइड कर दें। और दूसरी तरफ भिंडी भी देखिए बिल्कुल रेडी है। तो इसको बिल्कुल देखिए यहाँ पे प्याज का कलर भी चेंज हुआ है हल्का हल्का सा। तो भिंडी का मसाला बनाने के लिए अब मैं ऐड करूँगी इसमें टमाटर। बिल्कुल दो बड़े साइज़ के टमाटर मैंने ऐड किए हैं बारीक बारीक कटिंग करके। तो टमाटर मेल्ट हो जाए जब तक हमें इसको फ्राई करना है। तो यहाँ पे इसको मैं लगातार चलाती रही हूँ और सबसे पहले मैं इसमें ऐड करूँगी मसाले में नमक। तो यहाँ पे मैं ऐड करने जा रही हूँ आधी चम्मच नमक और इसी के साथ मैं ऐड करूँगी यहाँ पे हल्दी पाउडर चौथाई चम्मच और धनिया पाउडर आधी चम्मच ऐड करूँगी, मिर्च आधी चम्मच ऐड करूँगी यहाँ पे। और भिंडी को थोड़ा सा डिफरेंट स्टाइल में बनाने के लिए इसमें ऐड करूँगी अमचूर पाउडर। तो भिंडी बनेगी बहुत ही टेस्टी और बहुत ही यम्मी। तो एक बार मसाले को मिला लेंगे। तो हमें जब भी मसाला हम पकाएं तो गैस की फ्लेम को हमेशा कम ही रखना है और अगर ज़्यादा रखते हैं तो सारा मसाला जल जाता है, इसलिए हमेशा कम फ्लेम पर ही मसाले को फ्राई करें। तो मसाले को अच्छे तरह से मिला लिया है। मिलाने के बाद हम इसमें ऐड करेंगे आधा कप के लगभग पानी, ताकि मसाला हमारा जले नहीं। और इसे ढककर रख देंगे करीबन दो मिनट के लिए, जब तक कि टमाटर मेल्ट ना हो जाए। और गैस की फ्लेम को कर देना है बिल्कुल कम। तो देखिए यहाँ पर टमाटर मेल्ट हो चुका है, हो चुके हैं और कलर भी चेंज हुआ है मसाले का।
तो एक बार मिला लेना है मसाले को। मिलाने के बाद अब हम इसमें ऐड करेंगे भिंडी। तो कभी भी भिंडी को फ्राई करें तो भिंडी में नमक पहले कभी भी ना डालें, इस बात का ज़रूर ध्यान रखें। तो यहाँ पे भिंडी ऐड करूँगी यहाँ पे और मसाले के साथ इसे अच्छे तरह से मिला लेना है। बिल्कुल इसी फ्लेम में मिलाना है इसे। और पूरी अच्छे तरह से मिला लिया है मैंने मसाले के साथ। और इसको, इस मसाले में भिंडी का फ्लेवर आ जाए इसलिए इसको ढककर रखेंगे करीबन दो मिनट के लिए। और गैस की फ्लेम को कर देंगे यहाँ पर कम। तो ढक्कन हटा लेंगे, दो मिनट हो चुके हैं। और देखिए मसाले का सारा ऑयल भी चारों तरफ आ गया है। और एक बार मिला लेंगे इसको अच्छे तरीके से ताकि जो मसाले का फ्लेवर है वो भिंडी में अंदर तक जा ले जाए। और इसमें ऐड करूँगी सबसे आखिरी में गरम मसाला। तो गरम मसाले को भी मिला लेंगे सब्जी में अच्छे तरह से। और यहाँ पे गैस की फ्लेम को कर देंगे हम बंद। और बंद करने के बाद इसको ढककर रख देंगे करीबन थर्टी सेकेंड के लिए और ढक्कन हटा लेंगे एक बार। तो लग रही है ना बहुत ही डिलीशियस, बहुत ही मसालेदार भिंडी फ्राई। तो इस तरह की भिंडी आपने रोज़ बनाई होगी, लेकिन इस मेथड से कभी भी नहीं बनाई होगी। तो एक बार इस मेथड से ज़रूर बनाइएगा तो आपकी भिंडी बनेगी बिल्कुल ग्रीन और बिल्कुल मसालेदार। क्योंकि जब भी मसालेदार भिंडी बनाते हैं हम तो उसमें यह होता है कि भिंडी हो जाती है हमारी हलवा। तो अब मैं करने जाऊंगी सर्विंग इसकी। तो मैं करने जा रही हूँ प्लेटिंग यहाँ पे। तो मैंने यहाँ पे लिया है एक प्लेट, एक ट्रे के साइज़ की प्लेट। तो लग रही है बहुत ही डिलीशियस, बहुत ही मसालेदार। तो मुझे तो भिंडी को देखकर बिल्कुल रहा नहीं जाता है, क्योंकि भिंडी तो मेरी फेवरेट है और सबसे ज़्यादा मेरी मेरे बच्चों की फेवरेट है। तो लग रही है ना बिल्कुल बिल्कुल एक भी भिंडी हलवा नहीं हुई है और बिल्कुल बनी है ग्रीन। तो मैंने करी इसकी डेकोरेशन ग्रीन धनिए के साथ। और भिंडी में जहाँ तक हो सके ग्रीन धनिया नहीं डाले तो ही भिंडी बहुत ही अच्छी और डिलीशियस दिखती है।
तो अब मैं बताती हूँ चारों तरफ से कि भिंडी बनी है कितनी डिलीशियस और टेस्टी और यमी तो लग रही है ना, बहुत ही मसालेदार भिंडी। तो इस तरह की भिंडी आपने कभी भी ट्राई नहीं की होगी, ट्राई करी भी होगी तो आपकी भिंडी बनी होगी बिल्कुल हलवा। और ग्रीन भिंडी बनाने का सबसे अच्छा और सबसे बढ़िया मेथड यही है कि भिंडी को आप पहले फ्राई करके बनाएंगे तो बहुत ही डिलीशियस और बहुत ही ग्रीन बनेगी आपकी भिंडी। तो वीडियो अच्छा लगे हो तो वीडियो को लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए, बेल आइकन को दबा दीजिए। तो मिलती हूँ मैं आपसे नेक्स्ट वीडियो रेसिपी में। Bye bye, take care.